Hello friends, welcome to our new video of Future Retail. तो फ्रेंड्स, Future Retail से रिलेटेड बहुत बड़ा अपडेट आपको मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा। प्लीज़ वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो के बिगिनिंग में ही मैं आप लोगों को जो है रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिसके लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगता है फ्रेंड्स, सब्सक्राइब बटन हिट करने में, बेल आइकॉन दबाने में। इतनी सी हेल्प तो आप कर ही सकते हो फ्रेंड्स। इससे मुझे भी बहुत बड़ा जो है मोटिवेशन मिलेगा और मैं ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों तक शेयर करता रहूँगा। So please friends do subscribe. जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। हमने कल पॉसिबिलिटीज़ कंसिडर की थी कि क्या-क्या हो सकता है Future Retail के साथ, जब रिलायंस ने जो है जो 24,713 करोड़ का डील था उससे एग्जिट करने का डिसीजन लिया था। तो यहाँ पे आप देखिए, deal with Future Retail can not be implemented Reliance Industries. तो रिलायंस इंडस्ट्रीज ने रिजेक्ट किया क्योंकि जो सिक्योर्ड, अ, क्रेडिटर्स थे उन्होंने जो है रिजेक्ट कर दिया है। तो कल तक हमारे पास परसेंटेज नहीं थे फ्रेंड्स, आज परसेंटेज आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि Reliance Industries and Future Retail has been, uh, delayed with nearly 70% of the secure creditors rejecting the proposal. मतलब out of 10, 7 secured credit, creditors ने जो है रिजेक्ट कर दिया है कि वो रिलायंस को एसेट ना बेचे, ऐसा उन्होंने बोला है। उनको कहीं ना कहीं अनसिक्योरिटी वहाँ पे लग रही है, जो है प्रॉपरली वो डील के भीतर जो है सिक्योर नहीं फील कर रहे हैं, तो बैंक्स को वहाँ पे कहीं ना कहीं रिस्क दिखाई दे रहा है। लेकिन फिर जो नॉर्मल शेयर इन्वेस्टर्स थे उनका क्या हुआ, वहाँ पे देखिए आप, exchanges that it has secured 85.9% of the shareholders vote in favor of the deal with Reliance. तो देखिए फ्रेंड्स, जो रिटेल इन्वेस्टर और जो छोटे मोटे दूसरे इन्वेस्टर्स थे उनका जो परसेंटेज है वो 85.9% है जिन्होंने फेवर में वोट किया। लेकिन बैंकों का यानी लेंडर्स का वोटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि वहाँ पे वो सिक्योर्ड होते हैं, वहाँ पे उनका पैसा सिक्योर्ड होता है। यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स हमेशा रिस्क में रहते हैं, हमें नहीं नॉलेज होता है कि अगर ये एसेट्स बेच दिए गए तो क्या रिलायंस और फ्यूचर ग्रुप हमें कुछ देगा। बहुत सी कंपनीज के साथ पास में ऐसा हो चुका है कि रिलायंस, अ, ने कुछ कंपनीज को खरीदा है और उसके बाद जो है रिटेल इन्वेस्टर्स को कुछ भी नहीं मिला है। तो यहाँ पे मे बी हम बोल सकते हैं लैक ऑफ नॉलेज नहीं होता, अ, लैक ऑफ नॉलेज बोल सकते हैं, या फिर हमें पता नहीं होता है कि इस डील के बाद क्या एग्जीक्यूट होगा। लेकिन अदर हैंड जो लेंडर्स होते हैं उनको काफ़ी जानकारी होती है कि क्या कुछ हो सकता है उस डील के बाद, और उसी की वजह से शायद यहाँ पे वो लोग जो है अपोज कर रहे हैं। तो यहाँ पे दूसरा एक इंपॉर्टेंट अपडेट है फ्रेंड्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। देखिए आप यहाँ पे Future Group on brink of collapse, lenders begin work to take firms to NCLT. Friends, जो 3 से 4 कॉम्बिनेशंस हमने कल डिस्कस किए थे कि क्या कुछ हो सकता है Future Retail के साथ, उसमें से ये भी एक ऑप्शन था कि ये कंपनी जो है आईबीसी यानी बैंक्रप्सी कोड की तहत जो है एग्जीक्यूट की जा सकती है लेंडर्स ने, और लेंडर्स ने वही प्रोसीजर अभी स्टार्ट कर दी है। वो एनसीएलटी के पास जा चुके हैं to take over this particular company as a bankruptcy code. तो यहाँ पे अगर बैंक्रप्सी में जाता है, एनसीएलटी अप्रूवल देता है, तो फिर बिडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और जो भी इंटरेस्टेड फर्म्स रहेगी वो रिलायंस, सॉरी रिलायंस हो या दूसरे हो, वो Future Retail के इस पर्टिकुलर फर्म को जो है बाय करने की कोशिश करेंगी। वहाँ पे किस तरीके के अपडेट आते हैं, लिमिटेड स्टोर्स ऑफर किए जाएंगे या जितने भी फ्यूचर ग्रुप के स्टोर्स है स्मॉल फॉर्मेट या बिग फॉर्मेट सारे के सारे आ, सेल किए जा सकते हैं। तो कैसा रहेगा वो आने वाले कुछ दिनों में जो है लेंडर्स ग्रुप एनसीएलटी को प्रपोजल भेजेगा, किस तरीके का वैल्यूएशन रखा जाएगा वो भी प्रपोजल भेजेगा और उसके बेसिस पे जो है आगे की डिटेल्स जो है यहाँ पे कैरी ऑन होगी। तो फ्रेंड्स Future Retail के इस शेयर में या जितने भी फ्यूचर ग्रुप के शेयर है बहुत ज़्यादा हलचल होने वाली है आने वाले कुछ दिनों में। एक तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी भी आ सकती है या काफ़ी ज़्यादा गिरावट भी आ सकती है, क्योंकि ये डील कैंसिल होने के बाद कहीं ना कहीं लेंडर्स से फील कर रहे हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि उनका पैसा बचेगा। तो अगर ये पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है मार्केट पे तो डेफिनेटली जो है फ्यूचर ग्रुप के शेयर में तेज़ी आएगी। लेकिन बैंक्रप्सी की अगर बात की जाए तो फिर किस तरीके के प्रपोजल जो है रखे जाएंगे नए बायर्स के तरफ से, उसके ऊपर बहुत सी चीज़ें डिपेंड रहेगी। तो आने वाले टाइम में हमें सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे जो आपको हम हमारे चैनल के थ्रू पहुंचाने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching this video और उसके लिए प्लीज़ बेल आइकॉन को दबाना ना भूलिएगा। Thank you.